हेलो फ्रेंड्स वेल्कम बेक टो मैं चैनल इंडियन तड़का भाई संगीता अम में डॉटर जूओ मिया नाम है नुष्ठा दुबे यह मेरे मदा संगीता तुबे अगर आपको यह वीडियो अच्छा लगता है तो प्लीज से लाइक करिएगा शेयर करेगा अपने नीचे बैल आपकोन पर क्लिक करके तो चेलिए बिना टाइम वेस्ट के हम वीडियो को स्टार्ट करते हैं शो फ्रेंड्स आज हम पारेने वाले हैं निट्रीनियर का कबब नेकर हमें चाहीं होता हरा सोया चंग्स जैसा कि आप देख रहे हैं सामने रखा हुआ है सबसे पह कप लिया था जीसे मैंने विखों καर रात भर रख लिया था और इसे बॉइल करके मैंने इसे पीश लिया था है कि नेट्री नरचीर बॉइल हो चुका है अब इसे हं पढ antisे में निकाल लेंगे और इसे रूम टेमप्रेचर पर ठंडा कने के बाद हम इसे मिक्सी में ग्राइंट कर लेंगे सोया चंग्स ठंडा हो चुका है अब इसे हम मिक्सी में ग्राइंट करेंगे सोया चंग्स ग्राइंट हो चुका है मसाले में चाहिए होगा धनिया सुखा पीसा हुआ गरम मसाला अद्रक लहसुन का पेस्ट कटी हुई प्याज और कटा हुआ हरा धनिया और कबाब को बाइंड करने के लिए हम यहाँ कौन फ्लोर का यूज़ करेंगे सबसे पहले हम एक बरतर में चने की दाल डालेंगे फिर हम डालेंगे निट्री नगेट यसे हमने ग्राइंड कर लिया था फिर हम डालेंगे अद्रक लहसुन का पेस्ट फिर हम डालेंगे गरम मसाला धनिया पाउडर कटीवी प्याज और हरा धनिया फिर हम डालेंगे दो चमच कॉन्फलो पॉडर और लाश्ट में हम डालेंगे नमक स्वाध अनुसार यहां मैं लाश्ट में पॉडर कभी यूज करूंगी आप चाहे तो डाल दो सकते हैं और चाहे तो स्किप भी कर सकते हैं और अब इन सब को मिक्स कर लेंगे अच्छे से सारे इंग्रीडियंट्स हमने मिक्स कर लिये हैं अब हम इससे कबाब बनाएंगे आपको भी इसी तरह बनाना है मिक्स्चर को हमने बाइंड कर लिया है अब इससे हम फ्राइ करेंगे तबा हमने गैस पर चढ़ा लिया है उस पर हम डालेंगे रिफाइंड तेल पिर हम डालेंगे कबाब जब एक साइल फ्राइ हो जाए तो इससे आप परट लेंगे इससे में परट लिया है तो आप देख रहे हैं अच्छे ते फ्राइ करने के बाद हमारा कबाब बनके रेडी हो चुका है So friends, हमारा निट्रिनेरिक कबाब बनके रडी हो चुका है आप हैं बताइएगा आपको हमारी वीडियो कैसी लगी अच्छी लगती है तो प्लीज हमारी वीडियो को लाइक करिएगा शेर करेगा अपने फ्रेंडस और फैमिली के साथ और प्लीज हमाय जनल को सब्स्क्राइब करना मत भूलिएगा ताकि आपको आगे और भी अच्छी रेस्पीस मिलती रहे थैंक्स पर वाचिंग